तो अब हमारा जो प्रोजेक्ट है, ठीक है, हमारे प्रोजेक्ट में अब क्या बचता है, अब टेम्परेचर बचता है और ये सारी चीज़ें हमारी निकल गई है। अभी टेम्परेचर और आइकॉन दो काम और हमको करने हैं, फिर हमारा एक फेज कंप्लीट होगा। उसके बाद फिर हम ऑटो कंप्लीट ड्रॉप डाउन की तरफ स्विच करेंगे। तो अभी टेम्परेचर की बात करते हैं हम लोग। तो अगर मैं जैसे यहाँ पर इस पेज को रिफ्रेश करता हूँ तो ये पेज मैंने रिफ्रेश किया, अभी आप देखोगे टेम्परेचर, तो टेम्परेचर कहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर टेम्परेचर मेन, मेन के अंदर हमको टेम्परेचर मिल रहा है, ये टेम्परेचर है। लेकिन जैसे यहाँ पे टेम्परेचर प्लस और माइनस में दिख रहा है, तो उस तरीके से हमको प्लस और माइनस करना है। तो प्लस और माइनस करने के लिए मैं ऐसे करता हूँ, यहाँ पर ही जाता हूँ और यहाँ पर टेम्परेचर के लिए तो सबसे पहले मैं लिखता हूँ डॉलर रिस्पॉन्स। तो ये डॉलर रिस्पॉन्स लिखा, डॉलर रिस्पॉन्स में यहाँ पे डेटा लिखा, डेटा के बाद में यहाँ पे जो है वो मैं लिखूंगा टेम्प, ठीक है। अभी मैं नॉर्मल टेम्प लिख लेता हूँ, जैसा यहाँ पर दिख रहा है टेम्प, इस तरीके से ये टेम्परेचर को डिनोट करेगा इज इक्वल टू। अब ये किस में आ रही है वैल्यू, पहले तो वो देखना है मुझे। तो ये वैल्यू आ रही है डॉलर रिजल्ट मेन के अंदर, तो मैंने यहाँ पे डॉलर रिजल्ट, ये डॉलर रिजल्ट आया, डॉलर रिजल्ट के अंदर यहाँ पे मेन आया और मेन के अंदर जो है वो डॉलर रिजल्ट, फिर मेन और मेन के अंदर आता है मेरा टेम्प, तो मैं डॉलर रिजल्ट टेम्प और मेन। ये अगर ग्रेटर देन जीरो होता है, ग्रेटर देन जीरो होता है तो मैं यहाँ लगाऊंगा क्वेश्चन मार्क, क्योंकि मैं टर्नरी ऑपरेटर यूज कर रहा हूँ। अगर ये ऐसा होता है तो मैं यहाँ ऐड कर दूंगा प्लस, अगर ये ग्रेटर देन जीरो होता है तो प्लस ऐड करूंगा और यहाँ डॉट लगाऊंगा और यहाँ पे राउंड, राउंड फंक्शन जो होता है पीएचपी का डेसिमल वैल्यू के लिए होता है, तो मैं राउंड यूज करूंगा और ये जो राउंडेड वैल्यू है वो यहाँ पर पास कर दूंगा। सेमी कॉलम की जरूरत यहाँ नहीं है क्योंकि यहाँ हम टर्नरी ऑपरेटर यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो है वो इसको यूज करके और यहाँ पे इसको सेव कर देता हूं मैं, ठीक है। ये क्वेश्चन मार्क बंद करके सेव किया। अब इस कोड को मैं थोड़ा फॉर्मेट कर देता हूँ, तो मैं कंट्रोल ए करता हूँ, कॉपी करता हूँ और यहाँ पे हम लोग जाते हैं गूगल में और यहाँ हम लिखते हैं PHP code formatter online, ठीक है। तो हम लोग ऑनलाइन इस कोड को थोड़ा फॉर्मेट कर लेते हैं। कंट्रोल ए करता हूँ, यहाँ जाकर मैं कंट्रोल वी करके फॉर्मेट, तो ये कोड फॉर्मेट हो गया। इसको कॉपी किया मैंने और यहाँ जाकर मैं फॉर्मेटेड कोड को सेव कर देता हूँ। तो जो मेरा डेटा था, डेटा यानी कि टेम्परेचर, तो आप देखोगे ये विंड डायरेक्शन के लिए है, ये टेम्परेचर के लिए। अभी मैं इस पेज को फिर से यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ। पेज को मैंने रिफ्रेश किया तो आप देखोगे यहाँ टेम्परेचर जो है वो भी मुझे ये प्लस थ्री जीरो ये मिल गया। तो अभी टेम्परेचर भी मेरे पास में आ गया। अब एक चीज बचती है यहाँ पर आइकॉन। तो अब अपन काम करेंगे आइकॉन के लिए कि ये जो आइकॉन यहाँ पे आ रहा है ये आइकॉन भी हमको कैसे लाना है वो हम देखते हैं।
तो अब हमको आइकॉन अपडेट करना है। आइकन अपडेट करने के लिए देखो ये वाला आइकन अपडेट करना है और इस आइकन को अपडेट करने के लिए मेरे पास एक डॉक्यूमेंट है, ये ओपन weather का ही डॉक्यूमेंट है। आइकॉन के लिए थोड़ा सा टिपिकल है चीज़ें, थोड़ी सी कंडीशनल चीज़ें यहाँ पे लग रही है। तो हम लोग पहले इस डॉक्यूमेंट के बारे में देखें। तो देखिए ये डॉक्यूमेंट ये कहता है कि जैसे अगर आपको आइकॉन अपडेट करना है तो जैसे 500, 500 क्या है हमारे पास, एक कोड है, ये एक आईडी है, ठीक है, ये आईडी है। जैसे 500 की बात कर रहे हैं तो 500 ये एक आईडी है जिसकी आइकॉन आईडी D10 है। तो अगर मैं 500 की बात करता हूँ तो आप 500 में जाओगे, है ना, तो ये 500 है और 500 मतलब D10 है। तो हमें जो आउटपुट में मिलेगा वो ये वाला कोड मिलेगा और इसके लिए हमें ये वाला आइकॉन कॉल करना है, ठीक है। अब जो इमेजेस है वो कम है लेकिन कोड ज़्यादा है। जैसे ये एक इमेज है, ठीक है, अब इस इमेज इतने सारे कोड के लिए, इतने सारी आईडी के लिए ये सेम आईडी है D10, मतलब रिस्पॉन्स कोड अलग अलग होगा लेकिन हर रिस्पॉन्स कोड का यहाँ पर एक अलग मतलब है। तो जो रिस्पॉन्स कोड होगा वो अलग होगा लेकिन इन सब के लिए आइकॉन सेम है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसके कॉम्बिनेशन से डेटा को लेके आना पड़ेगा। उसी तरीके से ये एक इमेज हो गई यहाँ पर, ये इलेवन डी, इलेवन डी मतलब एक इमेज हो गई। उसी तरीके से ये दूसरा है, तो इतने सारे कोड है, इतने सारे रिस्पॉन्स कोड है और इसके लिए जीरो नाइन डी, तो जीरो नाइन डी जो इमेजेस है वो एक ही है लेकिन कोड इतने सारे हैं। उसी तरीके से ये रेन वाला है, इसमें फिफ्टीन फाइव हंड्रेड जो एग्जाम्पल में उन्होंने दिया था, तो देखिए इतने इसकी आईडी टेन डी है, आइकॉन आईडी टेन डी है और ये इतने सारे रिस्पॉन्स कोड है, इसके लिए सेम इमेज कॉल होगी। और ये वाला जो कोड है इसके लिए भी थर्टीन डी है लेकिन कोड इतने सारे हैं। तो इन सबको, इन सबको हमको, आ, हमको पहले चेक करना होगा कि रिस्पॉन्स क्या आ रहा है। तो जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, यहाँ जाते हैं हम लोग और यहाँ पर जो है मैं इस एग्जाम्पल को रन करता हूँ, ठीक है। तो अभी आपको आईडी देखनी पड़ेगी, तो ये आईडी कहाँ मिलेगी आपको, आप weather के अंदर जाओगे तो ये weather, तो इसकी आईडी eight zero eight zero four है, तो 804 की बात मैं करूंगा तो ये 804 आ गया। अब 804 का अगर आप देखोगे तो ये वाला कोड है फोर डी फोर एन, ये इस तरीके का कोड है। ये जो है वो इसका है, क्या बोलते हैं हमारा 804 का, ठीक है। उसी तरीके से जो रिस्पॉन्स चेंज होगा तो ये आईडी चेंज हो जाएगी। जैसे मैं अभी कोई दूसरी सिटी का नाम लिखता हूँ तो दूसरी सिटी का नाम मैं लिखूंगा तो यहाँ पर जो है वो रिस्पॉन्स चेंज हो सकता है। तो इसकी आईडी क्या है, ये 501, 501 का आइकॉन है, मतलब रेन, बारिश हो रही है वहाँ पे 501। तो 501 में अगर मैं जाऊंगा तो ये 501 कहाँ पर है, ये 501 मिलेगा मुझे, और 501 मतलब ये वाला रिस्पॉन्स है और इसका आइकॉन ये है। तो ये जितने भी आइकॉन इमेज थी, आइकॉन इमेज तो लिमिटेड है। जैसे मान लीजिए मेरे पास में, अगर मैं इसकी बात करूं तो इतना, इतने पूरे कोड के लिए मेरे पास एक आइकॉन है और जिसका नाम क्या है, 11D है। उसी तरीके से तो मैंने जितने भी, ये जितने भी इमेजेस है इसको डाउनलोड करके मैंने एक इमेजेस फोल्डर के अंदर रख ली है। ये सारी इमेजेस यहाँ पे रख ली है। और मैंने क्या किया है कि यहाँ पर एक अरे बना लिया मैंने, है ना, जिसमें यूआरएल एक है, मतलब जैसे ये इमेज है, ठीक है, जैसे ये इमेज है मेरी, तो इस इमेज का अगर मैं इस इमेज की बात करूंगा तो ये इमेज का यूआरएल तो एक है, लेकिन इसके अरे जो है, मैंने एक अरे बनाया है, एक अरे में ये एक यूआरएल हो गया है और दूसरा एक अरे है, मतलब उसी अरे में दूसरा फील्ड है जिसमें सारी आईडी हो गई, जैसे 600 हो गई, 601 हो गई, 602 हो गई। तो इसको हम इंप्लीमेंट करते हैं। तो देखिए पहले एक फंक्शन है, तो जो मेरा डेमो वाला कोड था मैं उसमें चल लेके चलता हूँ। ये मेरा डेमो वाला कोड है और इस कोड में मैंने यहाँ पर ये फंक्शन बनाया, इमेज करके ये फंक्शन बनाया। तो इस फंक्शन को मैं कॉपी करके और जो एक्चुअल कोड है जो अभी हम कर रहे हैं उसमें चलते हैं हम लोग। और यहाँ पर देखिए एक प्राइवेट फंक्शन मैंने ये वाला कॉपी किया। अब इसको समझते हैं कि ये फंक्शन कैसे बन रहा है, ठीक है। तो ये फंक्शन कॉल होगा, फंक्शन कॉल होगा, एक आईडी लेके आएगा फंक्शन। ये आईडी कौन सी होगी, ये आईडी ये होगी 600, 501, ये जो आईडी है ये आईडी लेके आएगा। ये फंक्शन को जब हम कॉल करेंगे तो यहाँ पर ये आईडी लेके आएगा सिस्टम। यहाँ पे मैंने drupal की एक सर्विस कॉल की है जिसको मैंने बोला है मॉड्यूल पाथ। तो मॉड्यूल पाथ है। अब ये मॉड्यूल पाथ से क्या होगा कि ये module handler, module handler service है, इससे हमें मॉड्यूल का पाथ मिलेगा। तो हमको यहाँ पर मॉड्यूल का नेम पास करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे मॉड्यूल का मशीन नेम पाथ पास किया, तो यहाँ से मुझे जो है वो मॉड्यूल का पाथ मिलेगा। मॉड्यूल पाथ और बेस पाथ, बेस यूआरएल को ऐड करके हमने इस इमेजेस फोल्डर तक का जो पाथ है वो ले लिया, यहाँ तक मॉड्यूल फोल्डर तक का पाथ ले लिया। और इसके अंदर फिर मैंने इमेजेस और ये मेरी जो इमेजेस है वो मैंने यहाँ पे ले ली।
तो देखिए जैसे 803, अब 803 और 804, तो अगर आप यहाँ पर देखोगे 803 आईडी की बात करें हम, तो ये देखिए 803 और 804, इसके साथ ये दो इमेजेस है, ये मैंने यहाँ पे ले ली, है ना। उसके बाद आ, कुछ इमेजेस जैसे 801 है तो 801 के लिए मैंने ये इमेजेस ले ली यहाँ पर, और ये ये चारों इमेजेस के लिए मैंने अलग अलग आईडी ले ली। अब जैसे यहाँ पर जो दूसरी इमेज है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये ये 701 आईडी है ना, तो 701 आईडी के लिए भी मैंने कोई इमेज ले ली यहाँ पर, ये 701 आईडी है, तो इन सब के लिए मैंने एक इमेज ले ली, ये वाली इमेज 701 के लिए। तो अगर मैं 701 की बात करूं तो मैं इमेजेस में जाऊंगा और ये वाली इमेज है जो कि 701 के लिए आ रही है, ये इमेज है जो 701 में दिखेगी, ये ये इमेज है 701 के लिए, तो ये 701 की इमेज आ गई मेरी। तो इस तरीके से मैंने क्या किया है, यहाँ पर एक अरे बनाया है, इस अरे में एक यूआरएल, एक फील्ड यूआरएल है और दूसरा फील्ड जो है वो आईडी है। ये एक मल्टी डायमेंशनल अरे है, यानी कि ये अरे की एक आईडी है और एक यूआरएल है और उसके साथ मल्टीपल आईडी है। तो ये मैंने एक अरे बनाया, आप देखोगे ये इमेज weather का एक अरे है। इस अरे के बाद मैंने क्या किया, यहाँ पे फॉर ईच लूप लगाया। देखिए जब भी कोई इस फंक्शन को कॉल करेगा तो ये आईडी पास करेगा। यहाँ पे किसी ने इस आईडी को पास किया, ये आईडी यहाँ से कंपेयर होगी और ये फॉर ईच लूप लगेगा। फॉर ईच लूप में ये चूंकि एक अरे है, फॉर ईच लूप यानी कि ये एक अरे है, लेकिन इसका जो वन एलिमेंट है वो अपने आप में एक अरे है। तो मैंने क्या किया कि ये आईडी, मतलब जैसे ये वाला अरे है तो इसका जीरो वाला एलिमेंट ये है, वन वाला एलिमेंट ये पूरा है। तो वन वाले एलिमेंट में से अगर ये आईडी किसी एक में मैच कर रही है, अगर वन वाले एलिमेंट में से ये आईडी किसी एक में मैच कर रही है तो यहां से जो है वो उसका यूआरएल रिटर्न हो जाएगा। और ये यूआरएल कैसे रिटर्न होगा, पाथ के साथ रिटर्न होगा। तो ये यूआरएल पाथ के साथ रिटर्न होगा और अगर कोई आईडी मैच नहीं करेगी तो नो यूआरएल रिटर्न हो जाएगा। तो अभी हम क्या करते हैं कि इस फंक्शन को कॉल करके देखते हैं। ये तो हमने लॉजिक समझ लिया। तो फंक्शन का नाम है गेट इमेज एसआरसी और गेट इमेज एसआरसी मेरे को कहाँ कॉल करना है, सबसे पहले तो देखिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मेरा टेम्परेचर निकल गया है, ये जो है ये मेरा मेन रिस्पॉन्स है और इस फंक्शन के बाद मेरा टेम्परेचर निकल गया है। लेकिन मेरे को क्या करना है, यहाँ पे एक आईडी पास करनी है। तो मैं लेता हूँ dollar dollar response, dollar response में मैं लूँगा डेटा, तो ये आ गया मेरा डेटा। और डेटा के बाद यहाँ पे मैं लिखता हूँ image S R C, image S R C लिखा मैंने।
और यहाँ पर जो है मैं क्या कॉल करूँगा, डॉलर दीस एरो, और ये जो फंक्शन है मेरा, क्या फंक्शन है मेरा, ये फंक्शन था मेरा get image S R C, get image S R C. तो मैंने इस फंक्शन को कॉल किया गेट इमेज एस आर सी, और यहाँ पर जो है वो मैं पास करूँगा आईडी। तो अब आईडी कैसे मिलेगी मुझे, डॉलर रिजल्ट से मिलेगी। तो ये डॉलर रिजल्ट और आईडी की बात करें हम यहाँ पे तो डॉलर रिजल्ट, रिजल्ट के बाद आएगा weather, तो ये डॉलर रिजल्ट, डॉलर रिजल्ट के बाद ये मैंने लिख दिया weather, weather के बाद में क्या है मेरा ज़ीरो, ठीक है, तो इसके बाद मैंने लिख दिया ज़ीरो, यहाँ पे चले हम, इसको मैंने लिख दिया ज़ीरो, ज़ीरो के बाद फिर हम यहाँ पे चलेंगे तो ये आईडी, ये आईडी की ज़रूरत है तो मैंने लिख दी यहाँ पर ये आईडी। अब इससे क्या होगा, इससे एक आईडी पास होगी और ये आईडी के बिहाफ हमको इमेज एसआरसी मिल जाएगा रिस्पॉन्स में। तो अभी मैं क्या करता हूँ, रन करता हूँ इस प्रोग्राम को। तो मैं जैसे रन किया इस प्रोग्राम को, मैंने रन किया, ये प्रोग्राम रन हुआ, ये प्रोग्राम रन हुआ। तो यहाँ पर आप जाओगे तो देखिए ये इमेज एसआरसी मुझे मिला। अब इस इमेज एसआरसी को मैं ओपन करके देखता हूँ कि मुझे कोई इमेज मिल रही है या नहीं मिल रही। तो देखिए मुझे ये इमेज यहाँ पर मिल रही है। हो सकता है कि इमेज में थोड़ा बहुत अंतर है क्योंकि मैंने इमेज डाउनलोड की इंटरनेट से, कुछ इमेजेस जो है वो इसकी हो सकती है, कुछ इमेजेस थोड़ी चेंज हो सकती है। तो जैसे आईडी यहाँ पर अब आप देखोगे तो आईडी कौन सी थी, तो मैं weather में जाऊंगा और weather के अंदर यहाँ पर जो आईडी है वो मेरे ख्याल से आईडी 501 है। तो 501 में चले हम, तो ये 501 आईडी, 501 आईडी में कुछ इस तरह की इमेज है, लेकिन हमको इस तरह की इमेज मिलेगी क्योंकि मैंने वो यहाँ से ली है, कुछ और कहीं से ली है। तो ये पूरा डेटा जो है वो मेरा आ गया है, मतलब ये एक चैप्टर मेरा यहाँ पे कंप्लीट होता है। मैं इसको कर देता हूँ यहाँ से बंद। तो ये वाला, मतलब ये वाला जो चैप्टर है हमारा, यहाँ से हमको सिटी मिल गई, टेम्परेचर मिल गया, डे का नेम मिल गया है, है ना, ह्यूमिडिटी मिल गई है, विंड का डायरेक्शन मिल गया है, विंड की स्पीड मिल गई है, प्रेशर मिल गया है, ये सारी चीज़ हमको मिल गई। अब हमारा दूसरा टास्क यहाँ से स्टार्ट होगा कि हमको ये ऑटो कंप्लीट लिस्ट बनानी है, है ना, और ऑटो कंप्लीट लिस्ट बनानी है। उसके बाद फिर हमारा तीसरा टास्क है कि हमको ये वाला डेटा अपडेट करना है। उसके बाद फिर हम इसको JavaScript के साथ कनेक्ट करेंगे, क्योंकि हमको यूआरएल से थोड़ी देखना है, हमको रिजल्ट कैसे देखना है, हमको रिजल्ट यहाँ पे टाइप करेंगे तब रिजल्ट मिलना चाहिए। तो उसको इवेंट से कनेक्टिविटी हम करेंगे। तो पहले ये दो काम करते हैं, उसके बाद हम इसको इवेंट से कनेक्टिविटी करेंगे। चलिए अब हम ऑटो कंप्लीट वाला जो सिटी का ऑटो कंप्लीट है उस कोड में चलते हैं। तो पहले तो मैं एक एपीआई जो देखी थी हमने ऑटो कंप्लीट यानी जियो वाली एपीआई, तो इसमें हमको ऐप आईडी पास करनी है और लिमिट, ये दो पैरामीटर हमको पास करने हैं। और ये हमारा एंड पॉइंट है जो कि ऑलरेडी सेव है कॉन्फ़िग फॉर्म के अंदर। तो मैं क्या करता हूँ, मैं पहले ओपन कर लेता हूँ। पहले तो हमको कंट्रोलर देखना होगा, तो मैं जाता हूँ या routing.yml में, तो ये मेरा मॉड्यूल है और इस मॉड्यूल में यहाँ पे जो routing.yml है, ठीक है, routing.yml file में ये वाला कोड है मेरा। तो मैं एज इट इज़ इस कोड को यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पर जो है इसको हटा के ये कोड कर देता हूँ। सिटी में मैं कोई भी एक सिटी का नेम यहाँ पास कर देता हूँ। अभी कुछ आउटपुट आएगा नहीं क्योंकि अभी कोड हमने कुछ किया नहीं है, तो अभी ये सिंपल आउटपुट आ रहा है, ठीक है। तो इसका जो फंक्शन है वो कौन सा है, फंक्शन चल रहा है इसमें गेट सिटी लिस्ट। तो गेट सिटी लिस्ट पे चलते हैं हम लोग। ये है हमारे पास गेट सिटी लिस्ट, ठीक है। अब इसको रिस्पॉन्स तो जेसन में ही जाएगा, ये यहाँ से हटा देते हैं क्योंकि इसकी ज़रूरत यहाँ नहीं है। सबसे पहले मुझे क्या करना है, इसको भी यहाँ से हटा देते हैं, डंप, इसकी भी यहाँ ज़रूरत नहीं है। तो ये वाला जो कोड है रिजल्ट तक का, ये मैं कॉपी करता हूँ पूरा, है ना। इसमें हमको ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, इसमें हमको सिर्फ लिस्ट ही चाहिए। तो ये लिस्ट लाता हूँ मैं और इसको कॉपी करके यहाँ पे रख दिया मैंने, ठीक है। ऐप आईडी तो सेम तरीके से मिलेगी जैसे ऐप आईडी उसमें थी, इसी तरीके से ऐप आईडी, इसको थोड़ा फॉर्मेट कर देते कोड को, तो ऐप आईडी यहाँ से मिल गई मुझे। लेकिन मुझे ये फॉर्म भी सही है, लेकिन मुझे weather एंड पॉइंट नहीं चाहिए, मुझे कौन सा एंड पॉइंट चाहिए वो मुझे फॉर्म बताएगा। तो मैं जाता हूँ एसआरसी में फॉर्म के अंदर और यहाँ पर जियो करके होगा जो suggestion list, suggestion list end point चाहिए, तो मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ सजेशन लिस्ट। तो मैंने यहाँ पे पास कर दिया सजेशन लिस्ट, ठीक है। अब जब सजेशन लिस्ट यहाँ पास होगा और यहाँ पे यूनिट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मुझे, तो मैं यूनिट को हटा देता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे मुझे दो ही चाहिए था, एक तो मुझे चाहिए ऐप आईडी और ऐप आईडी के बाद में एक मुझे चाहिए यहाँ पे लिमिट, दो पैरामीटर चाहिए ऐप आईडी और लिमिट। लेकिन यहाँ पे यहाँ पे ऐप आईडी और लिमिट, तो जो एंड पॉइंट बन रहा है वो कुछ ऐसे बनेगा बेस एंड पॉइंट। तो बेस एंड पॉइंट तो यही रहेगा, डॉलर क्यू सिटी मैंने लिया है यहाँ पे, तो मुझे डॉलर क्यू की बजाय यहाँ पे लिमिट फाइव और ऐप आईडी, दो चीज़ मुझे चाहिए, ऐप आईडी और लिमिट फाइव। लेकिन मुझे यहाँ पर पास करना पड़ेगा सिटी का नेम, है ना, सिटी का नेम तो पास करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए ये जो एपीआई है इसमें हम लोग dollar city, dollar Q is equal to city सही है हमारा, ऐप आईडी भी सही है, और हम लिमिट फाइव भी यहाँ पर ऐड कर देते हैं, एक पैरामीटर और ऐड कर देते हैं जो कि हमारा ये हो जाएगा जिसमें लिमिट फाइव। तो मैं यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ पर ऐड कर देता हूँ लिमिट फाइव, तो ये हो गया मेरा ये, और यहाँ मैंने लिखा लिमिट, तो ये लिमिट फाइव।
ये कंप्लीट हुआ। अब इस रिक्वेस्ट को रन करके देखते हैं, लेकिन रिस्पॉन्स ठीक है। चलो इस रिक्वेस्ट को मैंने रन किया तो देखिए अभी कोई रिस्पॉन्स नहीं आया यहाँ पर, क्योंकि मैंने यहाँ से रिजल्ट को रिटर्न करना था, तो मैं यहाँ से रिजल्ट को रिटर्न करता हूँ तब तो रिस्पॉन्स आएगा। तो देखिए ये आ गया, ये बन गया कोड मेरा। यहाँ पे मैं अगर भोपाल, अभी देखिए ये तीन पैरामीटर, ये तीन चीजें यहाँ पे आएगी, जिससे अगर बोलोगे तो ये पुणे है, पुणे जो एक है वो कहाँ है, ये यहाँ पे है, कंट्री का नाम चेंज हो रहा है, एक इंडिया में है। तो तीन सजेशन हमको इससे रिलेटेड यहाँ पे मिल रहे हैं। तो इस तरीके से हमारा ये काम भी हो गया। अब हमको करना है तीसरा काम। तीसरा काम यानी कि थर्ड काम जो करना है वो क्या करना है मेरे को, जो यहाँ पे फोरकास्ट वाला कोड है वो करना है। तो अभी उसकी तरफ हम चलते हैं। तो ये जो हमारा प्रोजेक्ट है इसमें अभी हमको ये फोरकास्ट वाला सेक्शन डिजाइन करना है, ठीक है। तो फोरकास्ट वाले सेक्शन पे चलते हैं। तो देखिए ये फंक्शन हमको एक बनाना है, तो हम क्या करते हैं कि इस फंक्शन को पहले मैं हटा देता हूँ पूरा, ठीक है। ये फंक्शन में जो फंक्शन पहले से बना रखा है इस पूरे फंक्शन को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और हम इस फंक्शन को फिर से बनाते हैं। सेव किया मैंने यहाँ डेटा, और जो फोरकास्ट का हमारा एंड पॉइंट है वो क्या है, वो ये है। फोरकास्ट का जो एंड पॉइंट है वो ये है। ये ऑलरेडी हमारे पास सेव है कॉन्फ़िग फॉर्म में यहाँ तक का, इसके आगे का कोड हमको यहाँ से लिखना है, ठीक है। तो फोरकास्ट के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, गेट इमेज एसआरसी है, यहाँ पे मैं एक प्राइवेट फंक्शन बनाऊंगा। तो मैंने लिखा प्राइवेट फंक्शन, ये फंक्शन का नेम हो गया, और यहाँ पे मैंने ले लिया डॉलर आईडी, ठीक है, ये आईडी आ गई। अब मुझे क्या करना है, अब मैं ये वाला जो कोड है मेरा, ये कोड यहाँ काम आ जाएगा। तो इस कोड को मैं यहाँ जेसन तक, तो इस कोड को एज इट इज़ रख देता हूँ। तो मैं यहाँ जाऊँगा और जेसन तक का जो कोड है वो मैं यहाँ एज इट इज़ रख देता हूँ। तो ये मैंने जेसन तक का कोड एज इट इज़ रख दिया। सिर्फ मुझे यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा एंड पॉइंट, तो वो मुझे फॉर्म से मिल जाएगा। तो एस आर सी फॉर्म और फॉर्म के अंदर ये, और यहाँ पे ये एंड पॉइंट को कॉपी करके, और कॉपी करने के बाद यहाँ पे जो एंड पॉइंट है वो यहाँ मैं रख देता हूँ, ठीक है। अभी इस कोड को मैं पहले एक बार डंप कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने डंप किया, डंप में क्या करूँगा मैं, डॉलर रिजल्ट, ठीक है, डॉलर रिजल्ट को हम डंप कर लेते हैं। और ये जो डॉलर रिजल्ट हमको मिल रहा है ये फंक्शन को कॉल करना होता है। तो फंक्शन को कॉल कहाँ से कर रहे हैं हम लोग, यहाँ से हमने फंक्शन को कॉल किया। और ये जो आईडी है वो सिटी की आईडी है जो कि इस रिजल्ट आईडी में हमको मिल रही है यहाँ पे। तो इस फंक्शन को कॉल हो गया है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ और इस एक बार यहाँ पे मैं इस यूआरएल को ओपन करता हूँ। तो मैंने ये यूआरएल को ओपन किया तो आप देख रहे हो यहाँ पे यहाँ पे जो है वो सबसे पहले मैंने इस फंक्शन को यहाँ कॉल किया, एक बार कैशे क्लियर करना पड़ेगा, कैशे क्लियर किया तो ये फंक्शन जो है यहाँ कॉल हुआ, मेरा फंक्शन कॉल हुआ। फंक्शन में हम यहाँ गए और हमने एक फंक्शन और बनाया था, उसमें मैंने कुछ डंप करके वेरिएबल प्रिंट कर दिए, पहले मैं उसको हटाता हूँ। तो ये ये डंप है, ये डंप हमको हटाना है बेसिकली, यहाँ से भी डंप हटाना है और यहाँ से भी हमको डंप हटाना है। ये यहाँ से डंप हटाना है, यहाँ से भी मुझे डंप हटाना है और यहाँ से भी ये डंप जो है वो मुझे हटाना है। और यहाँ पे अब मैं जो है इसको सेव करूँगा कोड को, तो आप देखोगे कोड मैंने सेव किया तो अभी जो एरर है वो क्या आ रही है यहाँ पर, nothing to get geo code, इस तरीके से कुछ एरर आ रही है। तो जो हमारा एंड पॉइंट है हम उसमें चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने ऐप आईडी रखा है और जो हमारी एपीआई है उसमें हमको आईडी रखना है, तो इसको मैं करेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे मैं कर देता हूँ ID is equal to city ID. ये जो है आईडी वो बेसिकली सिटी आईडी है, तो यहाँ तो ये एज इट इज़ रहेगा, यहाँ पे आईडी आएगा, तो मैं यहाँ आईडी कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने आईडी कर दिया और ये सिटी आईडी हो गया। अभी मैं इसको रिफ्रेश करूँगा तो मुझे डेटा मिलना चाहिए। अभी भी मुझे डेटा नहीं मिला, तो हम क्या करते हैं, हम एक बार जो है आईडी इज इक्वल टू यहाँ पे भी आईडी रखना पड़ेगा क्योंकि ये पैरामीटर आईडी है, ठीक है। तो अभी मुझे डेटा जो है वो मिलना चाहिए, तो मैं रिफ्रेश करूंगा तो ये डेटा मुझे मिल रहा है और लिस्ट में मुझे जो डेटा मिल रहा है वो मिल रहा है मेरे को 40 ऑब्जेक्ट मिल रहे हैं। अब 40 ऑब्जेक्ट मेरे को क्यों मिल रहे हैं यहाँ पे, तो 40 ऑब्जेक्ट मुझे इसलिए मिल रहे हैं क्योंकि ये हर तीन घंटे का फोरकास्ट देता है, तो एक दिन का आठ हो जाएगा और हमको पाँच दिन का चाहिए तो 40 हो जाएगा। लेकिन मैं मुझे क्या चाहिए, मुझे इसमें से ये जैसे ये डेट आ रही है ना, ये टाइम आ रहा है, तो मेरे को केवल जो चाहिए वो 12 बजे का चाहिए, 12 बजे का चाहिए, यानी कि यहाँ पर जो ट्वेल्व ज़ीरो ज़ीरो जो होगा वो ही मुझे चाहिए, बाकी मुझे दूसरा नहीं चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम एक लूप लगाएंगे यहाँ पे, है ना। तो जो डेटा है वो किस में आ रहा है, लिस्ट में आ रहा है। ये जो पूरा डेटा आ रहा है वो इस लिस्ट में आ रहा है। तो मेरे को क्या करना है, इस लिस्ट को अपडेट करना है। तो मैं यहाँ डंप को हटाता हूँ। पहले तो मैंने ये डंप हटाया, डंप हटाने के बाद यहाँ पे मैं लगाऊंगा फॉर ईच, ठीक है। यहाँ पे मैंने लगाया फॉर ईच, तो ये फॉर ईच आया। फॉर ईच लगाने के बाद में ये फॉर ईच का एक लूप लगाया मैंने। फॉर ईच में मैंने यहाँ पे डॉलर रिजल्ट, तो ये जो डॉलर रिजल्ट है मेरा डॉलर रिजल्ट लिस्ट, यहाँ पे जाके मैं डॉलर रिजल्ट को यहाँ लिस्ट कर दूंगा। तो dollar result list as dollar key, और की के बाद में ये जो आर्ग्यूमेंट आएगा वो की एस डॉलर वैल्यू, मतलब ऐसा। तो ये ये की भी आ जाएगी और वैल्यू भी आ जाएगी। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, इसके बाद मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल बना लेता हूँ मैं। यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेते हैं हम लोग, डॉलर डे करके बना लेते हैं, या ऐसा करते हैं डेली करके बना लेते हैं। तो एक डेली नाम से मैंने वेरिएबल बना लिया, ये वेरिएबल बन गया मेरा, अरे बन गया, वेरिएबल तो नहीं अरे बन गया। अब यहाँ मुझे पुट करनी है कंडीशन, तो मैं लिखूंगा इफ, ये एक कंडीशन हो गई इफ, और इस इफ कंडीशन में मैं जो है वो लिखूंगा S T R P O S, और यहाँ पे मैं लिखूंगा कि डॉलर। अब देखिए ये डॉलर वैल्यू, ये डॉलर वैल्यू और डॉलर वैल्यू, यहाँ पे एक प्रॉपर्टी आ रही है और वो प्रॉपर्टी है मेरी D T underscore T X T. ये D T underscore T X T. अब ये D T underscore T X T क्या है, तो देखो अब ये डी टी और इसके अंदर D T underscore T X T आ रही है। इसमें हमको चेक करना है कि ये D T underscore T X T, यहाँ पे मैं लगाता हूँ कॉमा, और यहाँ पर जो टाइम है वो ट्वेल्व ज़ीरो ज़ीरो ये टाइम होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो यहाँ पे मैं इसको एज ए ऑब्जेक्ट, तो ये पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट जो है वो मैं किस में ले लूँगा, तो मैं डॉलर डेली नाम का जो अरे बनाया था, इस अरे के अंदर जो है वो मैं पूरा ऑब्जेक्ट यानी कि डॉलर वैल्यू ले लूँगा, ठीक है। लेकिन मुझे यहाँ पे की भी लेना चाहिए थोड़ा सा, क्योंकि कोड ओवरराइड हो जाएगा नहीं तो। डॉलर की ले लिया मैंने और ये पूरा ऑब्जेक्ट यहाँ पर बन गया। अब देखिए जो हमारा ये वाला रिस्पॉन्स था इसमें ये अगर मैं बोलूँ यहाँ पे, तो अभी हमको ये पूरा डेटा मिला है, राइट। अभी हमको टेम्परेचर भी चाहिए, ये टेम्परेचर है मेरा, वो टेम्परेचर भी मेरे को चाहिएगा, और टेम्परेचर के बाद में जो है वो डे का नेम भी मुझे चाहिए और ये आइकॉन भी मुझे चाहिए, तीनों प्रॉपर्टी मेरे को यहाँ पे चाहिए। तो जो डे नेम है ना, डे नेम देखिए, डे नेम को मैं ऐसा करता हूँ कि डे नेम हम जावास्क्रिप्ट से निकालेंगे और ये फंक्शन जो हमने बनाया था इस फंक्शन को भी हम ये इग्नोर करेंगे, और ये वाला जो डे नेम है वो डे नेम भी हम जावास्क्रिप्ट से निकालेंगे। मतलब यहाँ पे जो डे नेम हम पास कर रहे थे ये फंक्शन का, अब इस फंक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये काम हम जावास्क्रिप्ट से करेंगे। और जावास्क्रिप्ट से हम ये काम क्यों करेंगे, ये काम हम जावास्क्रिप्ट से इसलिए करेंगे क्योंकि हमको क्लाइंट की मशीन का डेट और टाइम चाहिए, सर्वर का नहीं चाहिए। तो ये जो डे नेम फंक्शन कॉल हो रहा है, ये डे नेम फंक्शन को मैं हटा देता हूँ, यहाँ पर हम अब इसकी ज़रूरत हमको नहीं पड़ेगी, तो मैं इस लाइन को कमेंट कर देता हूँ और ये जो डे नेम फंक्शन है इसको हटा देंगे, मतलब इस डे नेम फंक्शन की अब ज़रूरत नहीं है, ये काम हमारे लिए जावास्क्रिप्ट करेगी।
तो यहाँ पर मैंने लिखा डॉलर डेली और डॉलर डेली में यहाँ पे की और डॉलर वैल्यू। अब मेरे को क्या चाहिए, अब मेरे को टेम्परेचर भी चाहिए। तो देखिए टेम्परेचर जो है, क्योंकि आप अगर देखोगे तो यहाँ पे टेम्परेचर भी आ रहा है और आइकॉन भी आ रहा है, तो टेम आइकॉन भी हम JavaScript से लेके आएंगे। टेम्परेचर की वैल्यू हम कैसे लेके आएंगे, तो टेम्परेचर की वैल्यू लेने के लिए हमने यहाँ पे एक कोड लिखा था ये वाला, तो सेम कोड मैं यहाँ यूज़ करूँगा टेम्परेचर के लिए। तो मैंने यहाँ कॉपी किया और टेम्परेचर को मैं यहाँ, लेकिन मैं इसमें क्या करूँगा, डॉलर डेली डॉलर की एक नया कंपोनेंट करूँगा, डॉलर डेली, और यहाँ पे मैं लिखूँगा डॉलर की, या डॉलर की हो गया, और फिर मैं यहाँ डॉलर की हो गया, डॉलर डेली हो गया, और यहाँ पर डॉलर की और हम लिख देते हैं टेम्परेचर। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया टेम्परेचर और टेम्परेचर इज इक्वल टू, अब टेम्परेचर किस में आएगा, तो डॉलर वेल, यहाँ पर एक मेन फंक्शन मेन करके एक अरे आएगा। देखिए मेन और ये मेन और मेन के अंदर आ रहा है टेम्परेचर, तो ये रखना है हमको। तो मैंने लिखा डॉलर मेन और dollar value, dollar value, dollar value के अंदर मैं रखूंगा मेन, डॉलर वैल्यू मेन, और यहाँ पर जो है वो टेम्प, तो मैं यहाँ टेम्प कर दूंगा। ठीक है, सेव किया, ये कोड सेव किया, ये दोनों वैल्यू मेरी यहाँ से निकल चुकी है। अब मैं क्या करूँगा, मैं इसको रिटर्न कर दूंगा यहाँ से, तो यहाँ से मैं रिटर्न करूँगा, लेकिन ये पूरा जो ऑब्जेक्ट है मुझे वो मिल जाएगा। तो मैंने यहाँ से रिटर्न किया इस वैल्यू को, अभी मैं इस वैल्यू को यहाँ से रिटर्न कर देता हूँ। ये इफ बंद हुआ, ये फॉर का लूप बंद हुआ, और यहाँ से मैं रिटर्न कर देता हूँ डॉलर डेली, ये डॉलर डेली यहाँ से रिटर्न हो गया। सेव किया, कैशे क्लियर किया, और यहाँ जाऊंगा मैं इसको सेव करके एक बार इसको रन कर देता हूँ। डंप तो मैंने हटा ही दिया था, तो अभी जेसन रिस्पॉन्स आएगा, तो ये डॉलर डेली यहाँ से रिटर्न होगा, और यहाँ कुछ प्रॉब्लम हुआ है, डॉलर डेली यहाँ से रिटर्न हुआ है, और रिटर्न रिजल्ट, तो ये जो है वो ये फंक्शन है मेरा, इस फंक्शन में यहाँ पे रिटर्न रिस्पॉन्स होना चाहिए, तो ये रिटर्न रिस्पॉन्स करना है यहाँ पे, पता नहीं ये कहाँ से आ गया था, रिटर्न रिस्पॉन्स ही होना चाहिए वहाँ पे। तो आप देखोगे ये पूरा डेटा जो है वो आ गया मेरा। अब ये पूरा डेटा मेरे को मिल रहा है, और इस पूरे डेटे में आप देखोगे तो फॉरकास्ट है, फॉरकास्ट के अंदर पांच वैल्यू भी मुझे मिल रही है, ये पांच वैल्यू है, और इन पांच वैल्यू के अंदर ये पूरा डेटा मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे हमने एक चीज़ और हमको कंपेयर करके देखना है कि यहाँ पे यूनिट्स, मैट्रिक्स और ये लिमिट, लिमिट भी हम चाहें तो ऐड कर सकते हैं, लिमिट 5, लेकिन ठीक है चलो 5 हो गई वैल्यू यहाँ से, यानी कि ये तीनों काम हमारा यहाँ पे हो गया, ये तीनों जो है काम हो गया। अब हम जाएंगे JavaScript की तरफ और इसमें हम अटैच करेंगे इवेंट, क्योंकि ये कोड अब हमको इवेंट से कनेक्ट करना है, तो हम JavaScript के थ्रू अब इवेंट की कनेक्टिविटी करेंगे।